नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर तो आज हम बात करेंगे यूपी जेट एकजाम 2022 लेटेश अपडेट के बारे में या नहीं मिलेगा इनके इंशात्रों को आविदन का मौका मिलेगा दोस्तों यूपी टेट और सीट और सुपर टेट में आविदन के लिए पूरी अपडेट हम इस वीडियो में देखेंगे तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेके अंतर तक देखेगा एक और बड़ी अपडेट निकल कराई लेग पाल भरती परिच्छा में धांदली करने वाले नकल माफिया का परदा फास हुआ है चार कालिज प्रबंदत समेथ कुल आठ लोग की गिरफतारी की गई है टीजीटी पीजीटी परिच्छा 2022 की दोस्तों तयारी सुरू हो चुकी है सिच्छिकाओ से छेड़शाड के मामले में तीन का चलान जाने क्या है मामला पूरी अपडेट को देखेंगे सिच्छागबर्ती की तयारी कैसे करना है क्या फेल चात्र सिच्छागबर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं जी यहां दोस्तों जिन बच्चों की बैक लगीए क्या वो बच्चे आवेदन कर पाएंगे या क्या प्रोसेस होगा पूरी अपडेट हम इस वीडियो में देखने वाले हैं ठीक है और नए सिच्छागबर्ती का इंतजार कब खतम होगा क्या आप सेल चात्र कर पाएंगे आवेदन ठीक है तो यूपीटेट का पेपर आउनलाइन मोट ते होगा क्या देखे काफी बच्चों का ये सवाल आता रहता है अब ये क्यों आता है सवाल जरा इसको भी देख लीजें क्योंकि अभी हमारे देश में कोरोना के मामले समापत नहीं हुए है 24 गंटे में 8000 से जादा कोरोना के नए मामले सामने आए कोरोना की दोस्तों बूश्टर डोज लग रही है अगर अभी तक आपने नहीं लगवाए तो उसको लगवा लीजेगा ठीक है बागी अन्य देशों में दोस्तों देखे जैसे की जापान में 24 गंटे में 1,94,000 से जादा केसे से साउथ कोरिया में 1,49,000 से जादा केसे से USA में दोस्तों 80,000 से जादा मामले हर एक देश की दोस्तों नजर पर हम लोग अपडेट बनाया रखते हैं एक और दोस्तों बड़ी ख़बर निकल कर आज आई की TGT और PGT की दोस्तों जो परिच्छा है 2022 की सैयारियां शुरू कर दी गई हैं उसके लिए दोस्तों यह नोटिस आपके सामते हैं मतलब दोस्तों 28 शात्रुक लिए अच्छी ख़बर यह है कि और भी मौक्य उन बच्चों को दिये जा रहे हैं जो बच्चे DLR या BTC कर रहे हैं वो बच्चे सिर्फ PRT के इंतजार कर दें कि कब रात में सिच्छक भरती है अब देखें दोस्तों जूनियर का तो इंतजार करेंगे नहीं क्योंकि आपको पता है कि 1894 पदों की जो हमारी जूनियर वेकंसी आई थी अभी तक उसका कुछ अता पता लग नहीं रहे हैं ठीक है कि क्या होगा कैसे होगा हर एक अपडेट पर हम लोग में जर बनाए रखते हैं ठीक है तो इस अपडेट पर भी दोस्तों जरा देखिए तो चलिए करके आज के पहले तमाम बड़ी अपडेट को हम देखते हैं बाकि अधिक जानकारी के लिए मने कमेंड बॉक्स में आप लोगों के लिंक दिया जहां से आप लोग अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं यूपीटेट के हरे कोर्ट न्यूज को देख पाएंगे तो पहले दोस्तों मामला ये था कि बीएट बीटीसी कोर्ट न्यूज के अपडेट है जी आँ दोस्तों आपको बता दे तारीक पर तारीक फिर से दोस्तों एक तारीक लगा दिया गया है जो कि लगबग एक मेने के बाद सुनुआई होगी देखे एक बात और आपको बता दे आपको ये एक बात बहुत अच्छे ता पता है कि इस समय क्या हो रहा है कि बीएट और डीलेट कॉलेजों में एडविशन की प्रक्रिया चल रही है अगर दोस्तो कल को ऐसी कोई खबर आगे कि बीएट चात्रों को मौका नहीं दिया जाएगा तो आपको पता है कि बीएट कॉलेजों में बहिए ताला लगना शुरू हो जाएगा ठीक है तो बीएट कॉलेजों में क्या लगेगा ताला लग जाएगा क्योंकि आपको पता कि प्रास्मिक सिच्छक भरती में ही सबसे ज़्यादा वेकेंसी आती है, सबसे ज़्यादा पद उपर अगर दोस्तो ऐसी अपडेट आ जाती है कि भई यह बीएड बार नहीं होगा बीएड शात्रों को प्रास्मिक भरती में मौका मिलेगा तो क्या होगा DL8 कालेजों पर वही ताला लगना सुरू हो जाएगा मतलब दोनों में से कही न काई कालेज में ताला लगना से हो रहे हैं इसलिए हो सकता है कि थोड़े दिन के बाद सुनवाई सुरू की जाएगी और रिजल्ट फाइनल किया जाएगा मुद्दा दोस्तो बहुत ही बढ़ा है सुप्रेम कोड अंतिम सुनवाई दोस्तो अंतिम सुनवाई का दौर चल रहा है जल्द ही अप फैसला लाईगा थीक है तो थोड़ा सा में सबर करना है और जल्द ही फैसला लाएगा बस वही आप समझ जाएए कि क्यों अभी तक सुनवाई नहीं हो पा रही है इस तमें एडमिसन का दोर है अगर दोस्तों कल आज नतीजा आ जाए कि भईया ठीके बेट को मौका मिल गया है तो DL8 के कॉलेज में ताला लगना स्योर है अगर ये खबार आ जाती कि B8 को बार किया जाएगा तो B8 के कॉलेजों में बेईया ताला लग जाएगा तो यही सब बाते हैं हो सकता है इसी वज़े से देरी हो रही हो बागी चलिए अलग-अलग अब्रेट को देखते हैं HTIP लखनों की टीम ने एक बड़े नकल माफिया का परदा फास किया है उसने चार कालेज प्रबंदक समय स्कूल आठ लोगों को गिरफतार किया है यह रैकेट कई बड़ी भरती परिच्छाओं में धांदली कर चुका है हाली में हुई लेकपल भरती परिच्छाओं में भी लाकों रुपे लेकर कई यह बेड़तियों को पेपर साल्व कराये गएते हैं डिप्टी S.P. दीपक कुमार सिंग को सूचना मिली थी की नैनी इस्तित मुर्टी मनोहर जोसी इंटर कालेज का प्रबंदक जै बाबू तिवारी नकल माफिया रैकेट का सरगना है वह कई अन्य कॉलेज पर बंदक संग मिलकर भरती परिच्छाओं में साल्वर बैठाने का काम करता है इस पर उन्होंने मेर टीम उसके स्रमिक बस्ति इस्तित घर पर दबिस देकर उसे हिरासत में ले लिया उसके कबजे से कई दस्तावेज मिले जिसमें लेक पालव फारेश्ट गाट भरती परिच्छाओं के अबेर्टियों का विवरड लिखा हुआ था सकती से दोस्तों पूछताच में उसने लेक पा समयत कई अन्य भरती परिच्छाओं में सालवर बैठाने की बात कबूल ली बताया कि इस राकेट में कई अन्य कॉलिक प्रवंदग भी सामिल है जो अरेल घाट पर पूरू में हुई परिच्छाओं के बकायल लिंडिन को लेकर बात कीद करने के लिए जुटने वाले हैं तो आप दोस्तों देख रखतें कि भईया वैकेंसी जो आज कलाती है उसमें भी दांदली होती है लेकिन आपको दोस्तों बता देख पूर भी वैकेंसी निकलती है तो बहुत ज्यादा दांदली होगी 100% में ते तो बहुत ज्यादा 20-30% पर ही दांदली होती है बागी दोस्तों जो 70% सीटे होती है वो अगर आप अच्छी तयारी करें तो डेफिनेटली 270% जो सीटे है वो आप के लिए है ठीक है कभी भी दोस्तों दांदली है 100% सीटों पर नहीं होती है नहीं तो हर वैकेंसी में बवाल मत जाएगा ठीक है क्योंकि मेहनत करने वाले चात्तों को सेलेक्शन हो ही नहीं पाएगा कभी फिर तो यह सब बाते जरा ध्यान रखिए और परिष्या की तयारी बहतर तरीके से करिए अगर आपके साथियों का चेयन 79,000 भरती में हुआ होगा तो आपने देखा होगा कि भईया उसमें सभी बच्चे जुगाड वाले नहीं हो गए बहुत से बच्चे जिन्होंने मेहनत किया अच्छे नम्मर लाएं आज उनका सेलेक्शन हो गया है तो कुछ वैकेंसिया दोस्तो आती हैं जिसमें जुगाड चल जाता है लेकिन अगर आप ये बात कहेंगे कि हर एक वैकेंसी भी जुगाड चलता है तो ये बिल्कुल गलत होने वाला है अब देखे दोस्तों आपके मन में एक सवाल होगा कि कितने पदों पर आएगी वैकेंसी देखे दोस्तों अभी तक पदों को clear नहीं किया गया है शात्र सिच्छक अनुपात के हिसाब से ही वैकेंसी अमें साथ ही है फिर से दोस्तों उसकी एक टीम गठिक की जाएगी जब रिपोर्ट आएगी उसके बात ही मतलब ये क्लियर हो पाएगा कि कितने पदों पर वैकेंसी आनी है लेकिन मान के चलिएगा कि ठीक ठाक पदों पर वैकेंसी आएगी हर एक अपडेट पर हम लोग नजर बनाये रखेंगे ठीक है तो एक बात याद रखिएगा कि जो एंसी ठीक नई गाइडलाइन्स आई हो उसके साफ से जो बच्चे डीलेट और बेट बे इस साल भी एडमिसल ले रहे हैं ठीक है उन बच्चों को भी यूपीटेट और सीटेट का पेपर देने का मौका मिल जाना चाहिए बाकी आप लोग तर्यारी बेथर तरीके से करिए ठीक है तो मान के चलिएगा कि यूपीटेट का जो पेपर है वो नॉम्बर देसंबर तक जाएगा आवेदन की प्रक्रिया दोस जल्द ही शुरू कर दी जाएगी सितंबर में हो सकता है कि आवेदन लिये जाएगा हो सकता है कि सीटेट का नोटिफिकेशन किसी भी समयब आ सकता है जिसमें ये बात लिखी होगी कि कब से आवेदन की प्रक्रिया चलेगी और किन बच्चों को मौका दिया जाएगा कहने के मतलब है जो बच्चे प्रेस है मतलब जिन बच्चों ने अभी इसी साल हाली में अड्मिसन लिया है कि उन बच्चों को मौका मिलेगा कि वही नियम होगा पुराना वाला कि फाइनल यर के छास्त्रों को ही आवेदन का मौका दिया जाएगा हर एक अब्डेट पर हम लोग नजर बनाया रखेंगे फिलाल आप लोग तेयारी बहतर तरीके से करिए बेट बेटीजी कोट न्यूज अभी दोस्तों आपको पता दे यूपी में भी हाई कोट में मामदा चल रहा है जो भी अपडेट आएगी अपडेट अब आप तक पह आपको दिल सुखुँ